नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम वन शॉट के अंदर फ्लेमिंगो की सभी पोएम्स को देखने वाले हैं। तो दोस्तों आप देखते रहिएगा इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल धमाल क्वेश्चंस को भी सॉल्व करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर हम लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से फ्लेमिंगो की सभी पोएम्स को यहाँ पर कवर करेंगे और लेटेस्ट सिलेबस के हिसाब से करेंगे। साथ ही यहाँ पर मैं आपको एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस को सॉल्व करवाऊंगा, लिटरेरी डिवाइसेस सभी बता दूंगा जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पर देखने वाले हैं। साथ ही मैं आपको शॉर्ट नोट्स भी प्रोवाइड करूंगा जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हम यहाँ पर एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस, then उसके बाद sample paper questions, previous year questions को भी सॉल्व करेंगे। तो बिल्कुल एक कंप्लीट होलिस्टिक कवरेज आपके रहने वाली है पोएम्स की और ये एक वन स्टॉप सोल्यूशन आपके लिए रहेगा। तो ये Start करते हैं हमारे इस वीडियो को।
तो आइए अब हम आगे बढ़ाते हैं अपनी Brahmastra सीरीज़ को और इसके अंदर हम सभी पोएम्स को देखने वाले हैं। टोटल आपके सिलेबस में पांच पोएम्स है जिसके अंदर है अपने पास My Mother at 66, Keeping Quiet, A Thing of Beauty, Roadside Stand and Aunt Jennifer's Tiger. तो सबसे पहले हम देखने वाले हैं My Mother at 66 को। वन शॉट में वाला वीडियो रहेगा और बिल्कुल बिना रुके बिना थके हम इस वीडियो को आगे बढ़ाने वाले हैं। तो इस चैप्टर को लिखा गया कमला दास के द्वारा, जिनका जन्म मालाबार केरला में हुआ था और ये एक इंडिया की बहुत ही फेमस पोएट है। वर्सेटाइल है। वर्सेटाइल मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो कि बहुत सारे काम कर सकता है और अगर हम राइटिंग की भाषा में देखें तो बहुत सारे डिफरेंट जॉनरा के अंदर ये अपनी पोएम्स को लिखती है। इनका पेन नेम है माधवी कुट्टी। Then उसके बाद इंट्रोडक्शन अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर कॉम्प्लेक्सिटीज़ बताई गई है ह्यूमन रिलेशनशिप के अंदर और एक फाइनेस्ट एग्जाम्पल है ह्यूमन बॉन्डिंग का, स्पेशली मदर और डॉटर के बॉन्डिंग को यहाँ पर बहुत ही अच्छे से बताया गया है। Then uh, यहाँ पर इस चैप्टर के अंदर बताया गया है कि कैसे जो हमारी पोएट है उसको बहुत ज़्यादा दर्द होता है, दुख होता है और एक फियर सा रहता है अपनी माँ को खो देने का। एंड uh, अब हम कैसे आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि जो भी पोएम रहेगी उसकी लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन को हम देखेंगे और Poetic Devices और राइमिंग स्कीम्स वगैरह हम सब देखते हुए चलेंगे। जैसे ये वाली जो पोएम है इसकी rhyming scheme free rhyming scheme है ना, कोई राइमिंग नहीं हो रही है। कैसे निकालते हैं वो मैं आपको आगे वाली पोएम्स में बताऊंगा जहाँ पर एक्चुअल में राइमिंग स्कीम्स रहेंगी। तो पहला स्टेंजा अपना Start हो रहा है driving from my parents home से लेकर बिसाइड मी तक, और कहीं अगर कुछ इंपॉर्टेंट शब्द रहेंगे जिसके मीनिंग आपको पता होने चाहिए वो मैं आपको बता दूंगा। जैसे बिसाइड का मतलब होता है अलोंग साइड, ठीक है, साथ में बैठना। जैसे कार में एक व्यक्ति ड्राइव कर रहा है और दूसरा व्यक्ति उसके साथ में बैठा है।
<clears throat> तो यहाँ पर जो पोएटेस है, है ना, पोएट मतलब मेल, पोएटेस मतलब फीमेल। तो जो पोएटेस है वो एक्सप्लेन करती है कि कैसे एक बार जब वो अपने पेरेंट्स के घर से कोचिन जा रही थी, कोचिन एयरपोर्ट की तरफ, तो क्या होता है रास्ते में। तो फ्राइडे था और वो एयरपोर्ट में जा रही थी, ड्राइव कर रही थी और उसकी मम्मी उसके पास में ही बैठी हुई थी। पोएट जब अपनी माँ को देखती है तो फिर स्टेंजा सेकेंड है, ठीक है। तो यहाँ पर है डोज ओपन से लेकर पेन तक, और जहाँ पर डोज का मतलब होता है एक छोटी सी झपकी, नींद लेना। एशन का मतलब होता है राख, है ना, और राख को अगर हम लिटरल मीनिंग में देखें तो इसका मतलब हो जाएगा पेल, है ना, मतलब बहुत ही डल सी चीज़। <clears throat> Then corpse का मतलब होता है डेड बॉडी। तो जैसे वो अपनी मदर को देखती है सोते हुए, उनका जो माउथ था वो बिल्कुल ओपन था। तो फर्दर एक्सप्लेन करती है that the colour of her mother's face was like that of ash, ठीक है। तो बिल्कुल राख की तरह उनकी मम्मी का कलर हो चुका था। इसका मतलब है कि that there was some smoky appearance on her face. तो उनकी जो फेस था उसके ऊपर एक स्मोकी सा अपीयरेंस था और बिल्कुल वो सिंस वो सो रही थी, है ना, नैप ले रही थी और उनका मुंह थोड़ा सा खुला हुआ था, तो ऐसा लग रहा था कि भाई साहब कोई डेड बॉडी साथ में पड़ी हुई हो। स्टेंजा थ्री है अपने पास that she was as old से लेकर होम्स तक। इसमें कुछ शब्द है जैसे स्पिलिंग। स्पिलिंग का मतलब होता है let out, है ना, जैसे आपके टेबल पर कप रखा हुआ है और वो स्पिल हो जाता है बाहर, है ना, उसमें से जो दूध है या पानी है जो भी है उसमें। स्प्रिंट मतलब होता है तेज दौड़ना। तो यहाँ पर अब क्या होता है, पोएटेस को रियलाइज़ होता है दैट उसकी मम्मी बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है, उसको इस चीज़ का दर्द भी होता है, लेकिन इस चीज़ से उभरने के लिए वो अपने ध्यान को डाइवर्ट करती है। बाहर देखती है तो भाई साहब उसको पेड़ दिखते हैं। अब यहाँ पर ये जो पेड़ थे यंग ट्रीज थे, है ना, दो वो सब स्टेशनरी थे, पेड़ तो अपनी जगह थे, ड्राइवर जो यहाँ पर मतलब जो हमारी पोएटेस थी उसकी कार आगे बढ़ रही थी, लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था कि भाई साहब पेड़ पीछे से दौड़ते हुए आ रहे हों। एंड इसीलिए यहाँ पर एक ट्रीज स्प्रिंटिंग शब्द भी इस्तेमाल किया गया है, जिसमें हमें एक अलंकार या लिटरेरी डिवाइस भी देखने को मिलेगा, पर्सोनिफिकेशन, है ना, तो उसको हम देखेंगे ही सही। Then थोड़ी सी जैसे वो आगे बढ़ती है तो वहाँ पर उसको कुछ यंग चिल्ड्रन घर से बाहर आते हुए दिखते हैं और प्ले ग्राउंड में वो खेलने जा रहे थे। तो ये सारी चीज़ें एकदम फुल ऑफ एनर्जी थी, एक्साइटमेंट था। वहीं पर अगर हम उसकी मम्मी को देखें तो यार वहाँ पर एकदम डलनेस थी। तो कई बार ऐसा भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि ट्रीज़ और चिल्ड्रन एंड उसकी मदर के बीच में कंपैरिजन बताओ, तो आप यही बताओगे कि एक तरफ एनर्जी है, फुल ऑफ लाइफ है, और एक तरफ बिल्कुल एक ऐसा व्यक्ति जो कि डेथ के करीब है और बिल्कुल डलनेस है। Then stanza four है but after the airport security check से लेकर पेल तक। यहाँ पर दो शब्द हैं जिनका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। एक है वैन, डब्ल्यू ए एन, है ना, ये वो वाली मारुति वाली वैन नहीं है जिससे किडनैपिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये डब्ल्यू ए एन है जिसका मतलब होता है डिम या बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर। पेल का मतलब होता है डल या कलरलेस। तो पोएटेस कंटिन्यू करती है दैट अब वो एयरपोर्ट पहुंच चुकी है, सिक्योरिटी चेक वगैरह हो चुका है, और सिंस उसकी मम्मी उसको छोड़ने आई थी तो सिक्योरिटी चेक के एक साइड थी पोएटेस और एक साइड थी उसकी मम्मी। तो अब दूर से उसकी मम्मी को देखती है और वापस से वही वीक सा, पेल सा, डल सा चेहरा उसको देखने को मिलता है।
नेक्स्ट स्टेंजा है कि एज लेटेस्ट विंटर्स मून से लेकर स्माइल स्माइल एंड स्माइल, ये लास्ट स्टेंजा भी है। तो यहाँ पर पोएट कंपेयर करती है अपनी मम्मी को एक लेट विंटर मून से, है ना। विंटर, विंटर में वैसे ही मून के अंदर ज़्यादा चमक नहीं होती है और उसके बाद फिर और ज़्यादा जब लेट हो जाता है तो बिल्कुल चमक ख़त्म हो जाती है। सो मून इन विंटर्स बिल्कुल शाइनी नहीं होता और बिल्कुल इस चीज़ को कंपेयर किया जाता है मदर के फेस से, जिनके फेस पर भी बिल्कुल अब चमक नहीं रही थी, because अब उन्होंने अपना जितना भी यूथ है, शाइन है, वो सब लूज़ कर दिया था। उनकी जो मम्मी है बहुत ज़्यादा ओल्ड और वीक हो चुकी थी और अब पोएट को वो जो दुख है सेपरेशन का वो भी सताने लग गया था, है ना। उसको लग रहा था कि कहीं ना कहीं यार ये लास्ट मेरी मुलाकात ना हो, क्योंकि मम्मी बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है। और वो एक किस्सा भी बताती है कि जब वो बचपन में थी तब भी उसको बहुत ज़्यादा डर लगता था कि यार एक दिन मैं अपनी मम्मी से बिछड़ जाऊंगी, तो ये डर उसका वापस से रिवाइव हो जाता है। But now as her mother has grown old, तो अब उसकी मम्मी बहुत ज़्यादा बूढ़ी हो चुकी है and is about to die, तो पोएट को फील होता है कि यार हो सकता है लास्ट टाइम है जब मैं अपनी मम्मी को मिल रही हूँ। लेकिन फिर भी वो ऑप्टिमिस्टिक रहती है, पॉजिटिव रहती है और मम्मी से बोलती है, है ना, स्माइलिंग फेस लेते हुए कि आ, है ना, प-, उसके मन में पहली बात तो ये था कि she don't want to lose her mother, कौन चाहेगा कि अपनी मम्मी को खो खोए, लेकिन फिर भी वो लास्ट में बिल्कुल स्माइलिंग फेस रखते हुए और अपनी मम्मी को बोलती है सी you soon अम्मा, हमारी मुलाकात जल्द होगी, और फिर दोनों सेपरेट हो जाते हैं। अब कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देख लेते हैं। तो what is the poet trying to do in the lines from the poem My Mother at 66, ये लाइंस हैं। तो अगर हम इन लाइंस को देखेंगे तो इसमें जो पोएट है वो अपनी फीलिंग्स को कन्फेस कर रही है, है ना। कन्फेस करना मतलब बताना, for her mother who was getting old, है ना। तो अपनी मम्मी के लिए जो फीलिंग्स हैं, जो उसकी बूढ़ी माँ के लिए फीलिंग्स हैं, उनको कन्फेस कर रही है। तो option number A is the right answer. अगला है in the line below My Mother at 66 why the poet has used winter. Winter का इस्तेमाल क्यों किया गया? तो देखो यार, विंटर एक ऐसी चीज़ होती है जो कि फाइनल स्टेज है ना, उसके बाद वापस से समर आता है, जॉयफुल और अच्छा मौसम आ जाता है। सो सेम यहाँ पर भी था कि जो उसकी माँ था वो बिल्कुल अपनी फाइनल स्टेज में थी, उनके चेहरे से सब कुछ है ना ग्लो वगैरह सब कुछ हट चुका था, यूथ हट चुका था, and now she was about to die, इसलिए विंटर से उसकी माँ के फेस को कंपेयर किया गया था। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है एक लिखने वाला क्वेश्चन है, 2 मार्क का है। In the poem My Mother at 66 poet अपने इमोशंस को हाइड करती है अपने मदर से। Do you think that it was right for her to do so, क्या आपको लगता है कि ये सही कदम था उनकी तरफ से? तो I think it was right कि पोएट ने गुड बाय किया अपनी मदर को, वो भी एक स्माइल के साथ था। एंड uh, बिल्कुल यार इसमें कोई पॉइंट ही नहीं है कि आप अपनी माँ को अपसेट करो एकदम दुखी होकर, है ना। तो कई बार uh, जब आप एडल्ट हो जाते हो तो आपको कुछ इमोशंस को छिपाना होता है और कुछ इमोशंस को आपको व्यक्त करना होता है। सो डेफिनेटली हमें इस चीज़ का रियलाइजेशन होना चाहिए कि कौन से इमोशंस को व्यक्त करना और कौन से को छुपाना है। तो पोएट ने एकदम सही काम किया है यहाँ पर।
सैंपल पेपर पे क्या प्रश्न पूछे गए, तो एक पैसेज है और एक्सट्रैक्ट है, उसका अपने को आंसर्स देने हैं कि स्पीकर का इमोशनल स्टेट क्या है जब वो अपनी माँ को देखती है। तो she was very fearful, and अपन ने देखा ये पूरी पोएम में कि she was in pain, she was fearful and apprehensive मतलब होता है कि वो आगे की चीज़ को देख रही थी कि यार अब मेरी मम्मी लंबे समय तक मेरे साथ नहीं रहेगी। सो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है अपने पास कि what does the use of word but at the beginning of the line but all I said suggest. तो ये सजेस्ट करता है कॉन्ट्रास्ट बिटवीन स्पीकर के internal emotion and response towards her outer behaviour, है ना। बाहर से तो स्माइल कर रही थी लेकिन अंदर से वो बहुत ज़्यादा टूट चुकी थी, है ना। Then इसके बाद uh, प्रश्न नंबर तीन है कि अपने को सिलेक्ट करना है word that will not complete the sentence. तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है। The description of the mother is wan pale as a late winter moon create a vivid image of vulnerability बताई गई है, है ना, कि आगे चलकर मेरी माँ मर सकती है। सेंसिटिविटी, सेंसिटिविटी इतनी इसमें कुछ खास है नहीं। फ्रेलिटी, है ना, फ्रेलिटी मतलब होता है दुख, और मोर्टेलिटी मतलब आगे मौत का खतरा। तो तीन चीज़ तो है लेकिन सेंसिटिविटी इतनी कुछ खास इसमें है नहीं। तो ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर हो जाएगा। आपने को ट्रू फॉल्स बताना है। तो पोएटिक डिवाइस क्या use used in the line pale as a winter's moon. तो जहां पर भी लाइक या एज का प्रयोग होता है तो वहां पर सिमिली पोएटिक डिवाइस रहता है, ठीक है। तो इस लाइन में तो सिमिली है। Is same as the one used in the line the winter wind wistfully wailed at night. तो डब्ल्यू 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 है ना, तो इस तरह से डब्ल्यू वाले शब्दों का इस्तेमाल किया जा रहा है लाइन से, तो यहाँ पर एलिट्रेशन है। तो क्या दोनों सेम है? नहीं है भाई साहब, ऊपर तो सिमिली है, नीचे एलिट्रेशन है, तो इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट फॉल्स है। बहुत ही अच्छे क्वेश्चंस थे। Then what message do these lines highlight in the context of uh, familial relationship and the speaker's sense of anxiety and fear at the prospect of losing her mother? तो देखो ये पोएम हाईलाइट करती है importance of cherishing and appreciating the peoples we love while we still can, है ना। तो जब तक हो सके जो लोग हमारे साथ हैं आप उनको चेरिश करें, उनकी केयर करें, क्योंकि एक बार जैसे वो निकल गए तो फिर भाई साहब सिर्फ यादें रह जाएंगी और आप फिर कुछ कर नहीं सकते। तो इसलिए जो साथ है उनकी केयर करें, उनको अच्छे से ट्रीट करें। Complete the sentence appropriately. So repetition of the word smile suggest करता है क्या? तो देखो यहाँ पर speaker is trying to hold back her emotions and वो चाहती थी कि एकदम कंपोज वो दिखे despite the pain she was having. तो वो इस चीज़ को, इस वर्ड को हाईलाइट करना चाहती है कि ये स्माइल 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 सिर्फ आउटर है भाई साहब, अंदर से पेन है, लेकिन मैं फिर भी चाहती हूँ कि एकदम ऑप्टिमिस्टिक रहूँ अपनी माँ के सामने। Then इसके बाद पीवाईक्यू में देख लेते हैं क्या प्रश्न यहाँ पर पूछे गए हैं। सो, पहला प्रश्न है कि in the above extract the narrator feels, तो इस साइड एक्सट्रैक्ट दे रखा है, इसको रीड करके अपने को आंसर देना है। तो ऑप्शन आसान है यहाँ पर, है ना, she was fearing, तो फियरफुल इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
आइडेंटिफाई करना है वर्ड जिसका एग्जैक्ट मीनिंग है एज कलरलेस। तो कलरलेस अपन ने देखा ही था, पेल है ना, इसलिए मैं आपको शब्दों के मीनिंग बता रहा हूँ। Then complete the following analogy, she sang like a bird, तो यहाँ पर सिमिली है, है ना, पोइटिक डिवाइस बताना है basically. All I did was smile smile smile, तीन बार रिपीट हुआ तो repetition. Then read the following और आपको बताना है करेक्ट क्या है। The poet had gone through the security check, ठीक है, and she did not want to look at her mother, <clears throat> ये गलत है। वो अपनी माँ को देखती है, स्माइल भी करती है, तो अब two is wrong, first is true, option number A is the right answer. What childhood fear is poet referring to, so it was the fear of losing her mother, है ना। तो आसान क्वेश्चन है और ये पी वाई क्यू है, ठीक है, आपके इस डायरेक्ट जो पी वाई क्यू वाली किताब आती है उसमें से मैंने इसका स्क्रीनशॉट्स लिए है। अगला प्रश्न है कि what are the feelings of the poet about her aged mother with reference to the poem My Mother at 66। तो इस पोएम के अंदर जो पोएट है वो एक्सप्रेस करती है एक deep sense of love and concern अपनी एजेड मदर के लिए, ऑब्जर्व करती है अपनी मदर की वल्नरेबिलिटी को भी एंड फ्रेजाइलिटी, है ना, फ्रेजाइल मतलब बहुत ज़्यादा नाजुक वो हो चुकी थी। As she sleeps in the car and is overcome with a sense of protectiveness, है ना, she want to protect her mother, tenderness. तो इस तरह के वर्ड अगर आप लिखते हो तो अच्छा है, नहीं भी लिखते हो तो सिंपल शब्द भी लिखोगे काम चल जाएगा। Towards her realising the inevitability of ageing process, ठीक है। तो इस प्रकार का आपको आंसर लिखना है। अगर मैं शॉर्ट शब्दों में बताऊं तो प्रश्न यही पूछा गया है कि क्या फीलिंग्स है पोएट की अपनी एजेड मदर के लिए। तो आप जो भी अपने इंस्टेंसेस देखे ना, that she was comparing her to the winter's moon, she was being protective, she wants to express her feeling, है ना, she wants to meet her again, तो ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हो अपने शब्दों में। चलिए बढ़ते हैं अगली पोएम की तरफ, और ये है Keeping Quiet एंड बहुत ही कमाल की ये पोएम है, है ना। और अभी जब कोरोना आया था तो हमने इस चीज़ को महसूस भी किया था। सो पैब्लो नरूडा 1904 से 73 के बीच में इन्होंने अपना कार्यकाल रहा, है ना, मतलब इनका जीवन रहा। इनका पेन नेम पैब्लो नरूडा था एंड uh, इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था लिटरेचर के अंदर। और हमेशा ये ग्रीन इंक से लिखा करते थे, जो कि डिज़ायर और होप, है ना, एक आशावादी एटीट्यूड को दर्शाता था। Then poem देखते हैं हम, तो पहला स्टेंजा है now we will count up to 12 से लेकर आर्म्स सो मच तक। तो क्या है इसका मतलब? तो पोएट सभी से बोलता है कि भाई साहब मैं 12 तक गिनती गिनूंगा और तब तक आप सभी को चुप रहना है। अभी जो 12 तक गिनती है ये रिप्रेजेंट कर सकता है आवर्स ऑफ the day, क्योंकि जब आप क्लॉक को देखते हो उसमें 12 तक गिनती रहती है, है ना। ये मंथ्स को रिप्रेजेंट करता है क्योंकि टोटल 12 महीने रह सकते हैं, है ना। या बेसिकली अगर हम ओवरऑल देखें तो टाइम को रिप्रेजेंट करता है। Then he want all of us to be calm, है ना, वो चाहता है कि भाई साहब सभी लोग काम और स्टिल रहें, सभी लोग सभी नेशंस एक दूसरे के साथ यूनाइट हों इस टाइम पे, कोई लोग अपनी लैंग्वेजेस वगैरह ना बोले, है ना, क्योंकि लैंग्वेज बैरियर क्रिएट करती है। फॉर एग्जांपल आप चाइना गए, वहाँ पर आपको चाइनीज़ बोलनी पड़ेगी, है ना, तो बैरियर हो गया ना आपके लिए। आप फॉर एग्जांपल नॉर्थ इंडिया से साउथ इंडिया गए तो वहाँ पर आपको वहाँ की भाषा ज़्यादा अच्छे से अगर आपको आएगी तो ज़्यादा अच्छे से काम चलेगा, है ना। हो सकता है कि एकदम लोकल के पास आप गए तो वो आपकी भाषा ही नहीं समझ पा रहा है।
तो इट इज़ अ बैरियर. तो भाई साहब यहाँ पर पोइट बोल रहा है कि यू शुड कीप क्वाइट, आप चुपचाप भी रहेंगे, साइलेंस रहेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा। ये क्या करेगा, ये लोगों के बीच में एक यूनिटी का भाव लाएगा, बिकॉज हम सभी ह्यूमन्स हैं और हमें हमारे अंदर एक वो ह्यूमैनिटी, यूनिटी, उन सभी का भाव रहना चाहिए। फॉर एटलीस्ट वन मोमेंट भाई साहब, एक क्षण के लिए तो कोई अपनी आर्म्स को नहीं हिलाए, कोई झगड़ा लड़ाई नहीं करे, एक दूसरे से आर्ग्यू नहीं करे, या ना एक दूसरे को सिग्नलिंग नहीं करे। तो ये सारी चीज़ों को यहाँ पर बोला जाता है फर्स्ट स्टेंजा के अंदर। अब इसमें कौन से लिटरेरी डिवाइस यूज हुए हैं, तो देखो एलिट्रेशन का मतलब क्या होता है, जब कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट होती है in the starting of two और मोर वर्ड्स। जैसे हम यहाँ पर देखें वी विल, तो डब्ल्यू डब्ल्यू, तो जब भी दो वर्ड्स है ना, मतलब जो पूरा शब्द है उसके आगे का जो अक्षर है वो बार बार रिपीट होगा तो उसको हम एलिट्रेशन बोलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर वी विल में एलिट्रेशन पोएटिक डिवाइस है, लिटरेरी डिवाइस लगेगा। आगे हम देखते हैं second stanza, it would be an exotic moment से हर्ट हैंड्स तक। तो इसमें क्या बोला जा रहा है राइटर के द्वारा कि when everything will come to an stand still, जब सब कुछ रुक जाएगा तो एक बहुत ही रेयर सिचुएशन होगी, जैसे आपने कोरोना के दौरान देखा ही होगा। एंड जब उस टाइम पे कोई भी इंजन्स नहीं चलेंगे, सब एकदम काम क्वाइट रहेंगे, स्ट्रेंज सा एटमॉस्फेयर हो जाएगा, बिकॉज ये पहले कभी हुआ नहीं है। देन, uh, कोई भी एक दूसरे को हार्म नहीं करेगा, है ना, समुद्र में तक भी जाके लोग मछलियों को नहीं पकड़ेंगे, नमक बनाने वाले नमक नहीं बनाएंगे। Then all people who work endlessly, जो भी एंडलेसली काम करते जाते हैं वो अपनी इंजरीज को देखेंगे कि यार जो मैंने काम किया था उससे मेरे हाथों पे, बॉडी पे क्या नुकसान हुआ है, और उसको रिकवर करने की कोशिश करेंगे। इसमें क्या है, एलिट्रेशन लग रहा है, एक तो we would W W repeat हो रहा है, sudden strangeness S S repeat हो रहा है, his hurt hands H H H repeat हो रहा है ना, बहुत आसान होता है इसको पहचानना। देन इसके बाद थर्ड स्टेंजा है those who prepare green war से लेकर विथ डेथ तक। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, तो जो लोग एक्सप्लॉइट करते हैं यार नेचर को, डिफॉरेस्टेशन करते हैं, माइनिंग करते हैं, फिशिंग करते हैं डीप सीज में, सोल्जर्स जो कि वेपन से दूसरों को किल करते हैं, तो उन सभी को भी अब आत्मनिरीक्षण, इंट्रोस्पेक्ट करना चाहिए कि यार उन्होंने जो किया वो सही किया है फिर नहीं किया। हो सकता है वो मेनली अपने सीनियर्स के ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे हो बिना कुछ सोचे समझे। उन सभी को भी अब क्या करना है, पुरानी सारी चीज़ें त्याग कर नए कपड़े पहनने हैं ना। नए कपड़े पहनना मतलब ऐसा नहीं कि भाई शॉपिंग करने निकल गए, सर ने बोला है, पेब्लो ने बोला है तो अब तो शॉपिंग करना पड़ेगी, है ना। नए कपड़ा मतलब एक नई अप्रोच अपनाना और अपनी लाइफ की तरफ नई अप्रोच अपनाएं, किलिंग नहीं करें, है ना। बिकॉज अगर आप किसी को मारते भी हो तो एटलीस्ट मतलब at the end of the day वो सबकी हार है, है ना। तो विन विन सिचुएशन नहीं रहती। विन विन सिचुएशन वही है कि जब आपस में बैठ कर बात का सुलझन मतलब उसको सॉल्व किया जाए।
नाउ वो चाहता है कि हम सभी यूनाइटेड हों और बिल्कुल दुश्मन को भी अब भाई माने एंड इससे प्रमोट होगी ब्रदरहुड, पीस, यूनिटी। वो नहीं चाहता, he don't he do not want us to stop our work but to take some time, analyse करें अपने रिजल्ट्स को, हमारी डीड्स को, वो ये चाहता है। इसमें literary device alliteration, war with clean clothes, है ना, डब्ल्यू और सी रिप्रेजेंट वो हो रहे हैं। एक नया लिटरेरी डिवाइस है यहाँ पर एजोनेंस। एजोनेंस का मतलब क्या होता है, जब वॉवेल का इस्तेमाल होता है, जैसे यहाँ पर हम देखें तो use of vowel O, so victory with no survivors. तो यहाँ पर अगर हम देखेंगे है ना, तो ओ वाले जो वोवेल है उसका रिपीटेशन हो रहा है, है ना, जैसे victory no N O survivors O O O O repeat हो रहा है, तो यहाँ पर आपका आ जाएगा एजोनेंस, है ना। एजोनेंस एग्जाम में बहुत कम पूछा जाता है, न के बराबर पूछा जाता है। रिपीटेशन पूछा जाता है तो यूज ऑफ वॉर, है ना, तो वॉर का मल्टीपल बार यूज किया जा रहा है तो इसलिए यहाँ पर रिपीटेशन हो जाएगा। रिपीटेशन और एलिट्रेशन में अंतर ये होता है कि एलिट्रेशन में सिर्फ आगे का एक अक्षर रिपीट होता है, है ना, वो लगातार आएगा। रिपीटेशन में होगा पूरा जो लेटर है वही रिपीट होता रहेगा। देन उसके बाद फोर्थ स्टेंजा है इफ वी वर नॉट से लेकर विथ डेथ तक, और इसमें क्या है, यही बताया जा रहा है कि जितने भी ह्यूमन बींग्स हैं वो एंडलेसली काम करते हैं, है ना, सिर्फ और सिर्फ अपने टास्क को कंप्लीट करने में वो लगे रहते हैं और एक टारगेट उनके पास रहता है, बस उसी के लिए वो पीछे लगे हुए रहते हैं, दिन रात काम काम काम, है ना, और बिल्कुल एक मैड रश में, एक भेड़ चाल में लोग बाग लगे हुए हैं अपने काम को कंप्लीट करने के लिए। तो वो बोलता है कि यार अब थोड़ा सा आप सभी लोग रुके, है ना, रुक के जो भी आपने अचीव किया है एटलीस्ट उसको एक्नॉलेज करें कि हाँ भाई साहब मैंने लाइफ में बहुत कुछ कर लिया है, और इससे आपके अंदर एक खुशी की लहर दौड़ेगी, है ना, आप लोग खुश होंगे। एंड uh, वो सजेस्ट करता है कि अगर आप क्वाइट रहते हैं सो हम true purpose of our life समझ पाएंगे कि यार क्या है हमारे जीवन का उद्देश्य, कहीं हम बहुत ज़्यादा भेड़ चाल में तो नहीं लगे हुए हैं। देन इसके बाद इसमें लिटरेरी डिवाइस एलिट्रेशंस यूज़ हो रहे हैं, वी वर और सो सिंगल माइंडेड में, है ना, डब्ल्यू और एस रिपीट हो रहे हैं। फिफ्थ स्टेंजा है परहैप्स दी अर्थ से लेकर आई विल गो तक, एंड uh, इसमें पोएट यही बताना चाहता है कि हमें पर्यावरण से, हमें नेचर से सीखना चाहिए। जैसे अर्थ में बहुत सारे चेंजेस होते हैं, है ना, जब विंटर आती है सब कुछ फ्रीज हो जाता है, लाइफलेस हो जाता है, लेकिन फिर जैसे सीजन चेंज होता है everything come backs to life. तो सिमिलरली अगर हम हमारे लाइफ में भी पॉज लेंगे, इंट्रोस्पेक्ट करेंगे, तो हमारी लाइफ को भी एक नया मीनिंग मिलेगा एंड हम जो रियल पर्पस है हमारे लाइफ का उसको समझ पाएंगे। और ये basically it will be like a birth to the soul, है ना, बिल्कुल हमारी जो आत्मा है उसको एक नई यहाँ पर से जन्म देखने को मिलेगा। पोएट कन्वे करता है कि सभी के, है ना, लाइफ के अंदर जो पर्पस है, रियल पर्पस है, वो वो देख पाएंगे। और राइटर बारह तक गिनती गिनेगा, फिर वो सीन से बाहर हो जाएगा, सब कुछ शांत हो जाएगा एंड uh, सभी को एक नई सी फीलिंग एक्सपीरियंस करने का मौका मिलेगा।
Then poet suggest करता है कि ह्यूमन बीइंग उसको लेसन है ना अर्थ से सीखना ही चाहिए, ये हमने पूरा देख ही लिया है। So here poet by giving the example of nature वो चाहता है कि ह्यूमन बींग्स एकदम स्टॉप करें, अपने एक्शंस को जज करें और अपनी लाइफ को और ज़्यादा बेहतर बनाएं। कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देख लेते हैं। So it would be an exotic moment without rush, without engines in the above line from the poem, why is the moment of silence called exotic? Exotic क्यों बोला गया है? Because यार ये एक एग्जॉटिक मतलब क्या होता है, एक ऐसी चीज़ जो कि बहुत कम देखी जाए, because it is unfamiliar for most of us, है ना। तो हमने कभी इतना लाइफ में सन्नाटा देखा नहीं है, तो इसलिए एक एग्जॉटिक मोमेंट रहेगा, option A. Then which of these quotes best convey the message of the poem? तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा कि the unexamined life is not worth living. मतलब एक ऐसी लाइफ जिसमें आपने बिल्कुल भी इंट्रोस्पेक्शन नहीं किया, जिसमें बिल्कुल भी आपने चिंतन नहीं किया, वो बिल्कुल वर्थ लिविंग है ही नहीं। और ये लाइफ, ये लाइन बोली थी प्लेटो ने, है ना। प्लेटो एक बहुत ही महान फिलोसोफर थे, ग्रीक फिलोसोफर थे, है ना। इनका ही जो स्टूडेंट थे वो थे एरिस्टोटल, आपने शायद उनका नाम सुना हो। Then next है for once on the face of earth let's not speak in any language. So इसका क्या मतलब है? तो ऑप्शन बी जब आप देखेंगे तो want us to dissociate our identity with our native tongue, है ना। वो चाहता है कि भाई साहब कई बार लैंग्वेज के नाम पर बहुत ज़्यादा, है ना, पंगे हो जाते हैं, दंगे हो जाते हैं, तो राइटर चाहता है कि आप अपनी लैंग्वेज को ही कुछ टाइम के लिए भूल जाओ, तो आपको यूनिटी में सभी लोगों से यूनाइट करने में बहुत आसानी रहेगी। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो यहाँ पर पूछा गया है कि ग्रीन वार से क्या यहाँ पर समझते हो, तो पोएट बोलता है कि ग्रीन वॉर का मतलब होता है डिस्ट्रक्शन ऑफ the environment, पर्यावरण को नुकसान करना, स्पेसिफिकली ट्री फॉरेस्ट को, इन सारी चीज़ों को ही ग्रीन वॉर बोला गया है। सैम्पल पेपर में क्या प्रश्न पूछा गया है, तो एक एक्सट्रैक्ट है और इसमें pen down your advice in a letter to Frost. अब देखो दो चैप्टर को कनेक्ट किया गया है इसमें, कि एक तो है कि you are Pablo Neruda, poet of keeping quiet, आप क्या एडवाइस दोगे रॉबर्ट फ्रॉस्ट को, जो कि पोएट है Roadside Stand के, in the context of his conflicted emotions as displayed in the given lines. अब लाइंस हम पढ़ते हैं। The requisite lift of spirit has never been found, or so the voice of the country seem to complain. I cannot help owing या owning the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain. Pen down your advice in the letter to Frost. आपको क्या करना है, लेटर लिखना है रॉबर्ट फ्रॉस्ट को एज पैब्लो नरूडा। देखो अब इस तरह के क्वेश्चंस होते हैं ना, तो अगर आपके पास बहुत अच्छा टाइम है, कंटेंट है, तो उसको अटेम्प्ट करो, वरना ऑप्शन में एक और क्वेश्चन आएगा तो उसको अटेम्प्ट करने की ज़्यादा कोशिश करना है ना, वरना इसमें टाइम बहुत कंज्यूम होता है। फिर भी मेरा फ़र्ज़ है आपको आंसर बताना। लेटर लिखना है तो वही कि कौन लेटर लिख रहा है, पैब्लो नरूडा लिख रहा है, है ना। अब ये इनफॉर्मल लेटर है तो Start करेंगे डियर रॉबर्ट।
फिर उसके बाद I recently read your poem, है ना, Roadside Stand में से ये वाली चार लाइन उठाई गई है, and stuck by the conflicting emotions, इसमें बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्टिंग इमोशंस मुझे देखने को मिले, है ना, that you express towards the end. I understand that, uh, it can be difficult to make decisions when we are overwhelmed by our emotions, but I would advise you to take a moment and आप कंटेम्पलेट करें, क्योंकि देखो भाई साहब पेब्लो नरूडा ने एक ही बात को बार बार बोला है कि आप इंट्रोस्पेक्शन करें, आप आत्मनिरीक्षण करें, इंट्रोस्पेक्शन, रेट्रोस्पेक्शन, बस इन टर्म्स को आपको घुसाना है यहाँ पर, है ना, कि आप लोग आत्मनिरीक्षण करें, then उसके बाद आप अपने माइंड को क्वाइट करें, ठीक है, then उसके बाद जो भी स्ट्रगल्स हैं ये वो है उन सारी चीज़ों को आप देखें। तो इस तरह से पूरा आपको लेटर लिखना है, परफेक्ट लेटर मैंने लिख रखा है, है ना। फॉर्मेटिंग का थोड़ा ध्यान रख लेना। तो यहाँ पर लास्ट में वही वार्मली पेब्लो नरूडा जो लेटर लिख रहा है और ख़त्म। तो इस तरह से आपको लिखना है और लिखने में अंदर की जो बातें रहेगी सबकी सब अलग अलग रहेगी और मनगढ़ंत रहेगी, ठीक है, इसके मार्क्स नहीं कटेंगे, थोड़ा सा फॉर्मेट याद रखना। और ये क्रिएटिव क्वेश्चंस रहते हैं, अगर आपने बहुत अच्छा आंसर लिखा तो अच्छे मार्क्स मिलते हैं यहाँ पर, है ना। और अगर आपको थोड़ा सा भी झिझक हो तो ऑप्शन वाला क्वेश्चन कर लेना, और में जो क्वेश्चन आएगा। पीवाईक्यू में देखते हैं क्या पूछा गया है कि what will counting up to 12 and keeping quiet will help us achieve. तो क्या होगा भाई सब इससे? सो, इससे हमें कुछ टाइम मिलेगा जिससे हमने जो भी कर हमारे कृत किए हैं, जो भी हमारे है ना, जो हमने बुरे कर्म किए हैं उनको हम एनालाइज कर पाएंगे। और इस टाइम में क्या होगा, लोग इन्वॉल्व नहीं होंगे वॉर में, कोई हमें डैमेज नहीं करेगा एनवायरनमेंट को, है ना, और सब लोग अपने एम्स को अचीव कर पाएंगे, सबको ट्रू पर्पस ऑफ लाइफ के बारे में पता लगेगा, और at the end of the day पूरे दुनिया में पीस ऑफ हार्मनी, है ना, पीस एंड हार्मनी दोनों फैल जाएगी। अगला प्रश्न है कि do you think that the poet advocate total inactivity and death, क्या आपको लगता है कि पोएट ज़्यादा फोकस करता है इनएक्टिविटी और डेथ पे? तो हम लिखेंगे नहीं, है ना, पोएट कभी नहीं बोलता कि आप मर जाओ <laughs> है ना, वो क्लैरिफाई भी करता है पोएम में एक जगह कि यहाँ पर he wants all the people to just stop for a while, कुछ देर के लिए आपको रुकना है, एनालाइज करना है और फिर वापस अपनी एक्टिविटीज़ को करना है, है ना। वो कभी नहीं चाहता कि वॉर हो या एनवायरनमेंट को डैमेज हो। तो बेसिकली है ना, is not advocating inactivity या डेथ, है ना। वो ये नहीं बोल रहा है कि अपनी जॉब से रिज़ाइन कर दो, काम धंधा छोड़ के बैठ जाओ। वो बोल रहा है कि आप कुछ क्षण लो, कुछ टाइम लो जिसमें आप अपने जो भी आपने काम किए उसको आप एनालाइज कर पाओ, ना कि ऐसा नहीं कि सब जॉबलेस होके बैठ गए, ठीक है। तो आइए अब हम Start करते हैं Poem 3 को, जिसका नाम है थिंग ऑफ ब्यूटी। इसको लिखा गया है जॉन कीट्स के द्वारा, जो कि एक रोमांटिक पोएट थे, और इन्होंने इमेजरी का इस्तेमाल किया है। इमेजरी मतलब क्या होता है कि एक ऐसी राइटिंग स्टाइल को अपनाना, ऐसे शब्दों को लिखना कि जो उसको रीड करे उसके बिल्कुल मन में इमेजेस बन जाए। तो ये जो पोएम है इसको जब हम पढ़ेंगे तो हमारे भी मन में उन शब्दों की इमेजेस बनेगी। तो बहुत ही कमाल की ये राइटिंग स्टाइल है, है ना। और कई बार क्वेश्चन भी पूछ लेते हैं एग्जाम में कि कौन से राइटिंग स्टाइल का इस्तेमाल किया गया, तो आप लिख सकते हैं कि इमेजरी का इस्तेमाल किया गया है।
Then फिर हम बैकग्राउंड अगर देखते हैं इस पोएम का, तो ये ग्रीक माइथोलॉजी से उठाया गया है, जहाँ पर एक गडरिया रहता है जिसका नाम है एंडीमियन। उसके सपने में एक डायना नाम की प्रिंसेस आती है। उसको वो इतनी अच्छी लगती है कि वो दुनिया में उसको ढूँढने निकल जाता है। जब वो ढूँढने निकलता है, कुछ टाइम तक चलता है, तो उसको एक महिला मिलती है बीच में, और वो महिला बोलती है कि आप कहाँ पर जा रहे हैं? तो बोलता है कि मैं अपने प्यार को ढूँढने जा रहा हूँ। तो फिर वो महिला बोलती है कि क्या मैं आपका साथ दूँ, मैं भी आपको उसको ढूँढने में मदद करूँ? तो एंडीमियन बोलता है कि ठीक है भाई साहब, एक से भले दो, कर दो मदद। तो वो हर जगह उसको ढूंढते हैं, लेकिन कहीं पर डायना नहीं मिलती है। लेकिन अब सिंस इतने दिन वो लोग साथ रहते हैं तो एंडीमियन को उस दूसरी महिला से ही प्यार हो जाता है और वो बोलता है हटा सावन की घटा, मुझे नहीं चाहिए वो डायना, मुझे तो आप ही पसंद हो, क्या आप मुझसे शादी करोगी? तो इस पर वो महिला बोलती है, कह रहे नहीं नहीं यार, आपको तो उनसे प्यार था। तो बोलता है कि नहीं, वो तो मेरे सपने में आई थी, असली प्यार तो मुझे अब आपसे है। तो फिर वो बोलती है पक्का? तो बोलता है हाँ पक्का। फिर अचानक वो जो अर्थली मेडन थी वही कन्वर्ट हो जाती है किसमें, डायना में। तो इस प्रकार से एक स्टोरी है, है ना, ग्रीक माइथोलॉजी है, जिसको जहाँ से इम, आ, मतलब आ, जिस चीज़ को पढ़ के और जॉन कीट्स ने वाली कविता लिखी है, है ना, क्योंकि जब वो दोनों लोग ढूंढ रहे होते हैं डायना को तो बीच में नेचर होता है और नेचर को जब वो देखते हैं तो बहुत ज़्यादा प्रसन्न होते हैं और एक ब्यूटीफुल सी चीज़ उनको वो दिखती है ना। तो उसी चीज़ पे ये A thing of beauty लिखी गई है। अब यहाँ से कभी क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, क्वेश्चन अपने को पोएम से ही पूछे जाएंगे। Then rhyming scheme कई बार पूछते हैं, तो राइमिंग स्कीम कैसे निकालते हैं? देखो जो लास्ट वाला शब्द रहता है, जैसे forever never keep sleep, यहाँ से राइमिंग स्कीम निकलती है। तो फॉर एवर नेवर दोनों राइम कर रहे हैं एक दूसरे से, तो फॉर एवर नेवर इसको हम ए ए बोलेंगे। Then उसके बाद अगर हम कीप को देखें तो कीप राइम नहीं कर रहा है नेवर से, लेकिन कीप राइम कर रहा है स्लीप से, तो ए ए बी बी, है ना। इसके बाद अगर कोई और तीसरा शब्द होता और वो दोनों राइम कर रहे होते तो फिर हम सी सी बोल देते। अगर हो सकता था कि फॉर एवर नेवर एवर इस तरह से चार ही शब्द जो होते वो राइम कर रहे होते तो हम ए ए ए ए बोल देते, ठीक है। तो वो आपको वहीं पर निकालना पड़ेगा। और जिसमें अगर कोई भी राइमिंग नहीं हो रही है, है ना, जैसे फॉर एवर के बाद कीप है, फिर ओनली है, फिर इट है, अलग अलग है सब कुछ, तो फिर आप बोलोगे कि वहाँ पर फ्री वर्स है, है ना, कि नो राइमिंग स्कीम। आगे बढ़ते हैं, पहला स्टेंजा है thing of beauty joy forever से लेकर क्वाइट ब्रीदिंग तक। इसमें जो पहला शब्द है वो है बोवर। बोवर का मतलब होता है एक शेडी सी प्लेस अंडर the tree, जैसे आप यहाँ पर दे सकते हो, है ना, दोनों बीच में रोड है, दोनों साइड ट्रीज हैं और ट्रीज एक दूसरे से मिले हुए हैं, तो एक शेडी सी प्लेस बन रही है, है ना, एक ऐसी प्लेस जहाँ पर ठंडक हो सकती है थोड़ी सी। सो पहला स्टेंजा में जो पोएट है वो बोलता है कि ब्यूटी स्टेज फॉर एवर। अगर कहीं पर ब्यूटी है ना, ब्यूटी यहाँ पर आप मान के चलना नेचर, तो हमेशा रहेगा, कभी फेड नहीं होगा, रैदर ये इंक्रीज होगा with passing time. For the poet beauty is like a shady tree, है ना, ब्यूटी एक शेडी ट्री की तरह है जिसके अंदर सारी क्रिएचर्स बैठते हैं, they can sleep peacefully and एक अच्छी हेल्थ को एंजॉय कर सकते हैं।
देन यहाँ पर लिटरेरी डिवाइस यूज हो रहा है एलिट्रेशन, स्लीप स्वीट में, और मेटाफर मतलब होता है बेसिक सा कंपैरिजन, जैसे बोअर क्वाइट। तो यहाँ पर जो बोअर मतलब यही शेडी सी प्लेस, इसकी कामनेस को कंपेयर किया गया है with the calming effect of the beautiful thing, है ना। तो बेसिक सा कंपेरिजन है, इसलिए मेटाफर यहाँ पर लग रहा है। देन सेकेंड स्टेंजा है देयरफॉर ऑन एवरी मोरो से लेकर डार्क स्पिरिट तक। मोरो का मतलब होता है नेक्स्ट डे, रेदिंग का मतलब होता है सराउंड करना, एनसर्कल करना, डिस्पॉन्डेंस का मतलब होता है डिस्प्रेस्ड, और ग्लूमी का मतलब होता है सैड। तो पोएट बोलता है कि दैट एवरी डे ब्यूटी है, ये वो ब्यूटी ही है जो कि हमारे लाइफ को फिल करती है with the spirit to live, है ना। क्योंकि जब हम नेचर के पास जाते हैं तो हम वापस से मोटिवेट हो जाते हैं कि नहीं नहीं भाई साहब, दुनिया में सिर्फ और सिर्फ गम नहीं है, इट इज़ द ब्यूटी जो कि हमें बाइंड करती है to the desire in us to live through there are sad moments, cruel people around us, है ना। तो देखो यार, जीवन में बहुत सारे आपको ऐसे मोमेंट्स फेस करने पड़ेंगे जिसमें आप खुश ना हो, नहीं होंगे, क्रूअल पीपल रहेंगे जो कि हमेशा बैक बाइटिंग करेंगे, लेकिन उन सभी से भी लड़ने की और उन सभी से भी पार पाने की जो डिज़ायर है वो आपको ये ब्यूटीफुल थिंग्स ही आपके अंदर जगाएगी। So here the poets want us to say that uh, without beauty earth will be full of cruel people and uh, sad रहेगा, ग्लूमीनेस रहेगी, है ना, ग्लूमी मोमेंट रहेंगे, और ये वो ब्यूटी है that is created by God जो कि हमें हेल्प करती है to remove the sadness from our heart. इसमें एलिट्रेशन का इस्तेमाल किया गया है बाइंड, है ना, बेंड माइंड में, नोबल नेचर में, सम शेप में, और मेटाफर बेसिक सा कंपैरिजन है wreathing a flowery bend, because यहाँ पर जो beautiful things of our life है वो बाइंड करती है to the earth. Then third stanza है सच द सन से लेकर फॉरेस्ट ब्रेक तक। यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट शब्द है जैसे बून, बून मतलब होता है ब्लेसिंग, रील्स, है ना, ये रील्स वो काचा बादाम वाली रील्स नहीं है, है ना, ये रील क्या है, अ स्मॉल स्ट्रीम, तो छोटी सी पानी की एक नदी टाइप आप बोल सकते हो। ब्रेक मतलब होता है स्लो डाउन करना। सो यहाँ पर पोएट डिस्क्राइब करता है ब्यूटीफुल थिंग्स को जो कि अर्थ पे प्रेजेंट है, जैसे sun, moon, trees, flowers and rivers. Poet says that all these things ये एक ब्लेसिंग की तरह है जो कि क्रिएचर्स को भगवान के द्वारा या अर्थ के द्वारा दी गई है। नाउ ये फर्दर डिस्क्राइब करते हैं कि ट्री हमें प्रोवाइड करते हैं शेड, फ्लावर प्रोवाइड करते हैं हमें ब्यूटी, रिवर्स प्रोवाइड करती है कूलनेस हॉट समर्स के अंदर। ये जितनी भी चीज़ें सारी ब्यूटी हैं जो कि नेचर ने हमें एक वरदान की तरह दी है। लिटरेरी डिवाइस यहाँ पर एलिट्रेशन का इस्तेमाल किया गया है स्प्राउटिंग शेडी, सिंपल शीप और कूलिंग कोवर्ट में, है ना। उम्मीद है अब आपको समझ में आ रहा होगा क्यों एलिट्रेशन यहाँ पर लग रहा है। देन फोर्थ स्टेंजा है रिच विथ स्प्रिंकलिंग से लेकर हेवंस ब्रिंक तक। यहाँ पर कुछ शब्द है इंपॉर्टेंट जैसे ग्रैंड्योर। ग्रैंड्योर का मतलब होता है ऊंचा पद, माइटी मतलब होता है इनॉर्मस, इमॉर्टल मतलब होता है जो कभी खत्म ना हो, जिसकी कभी मृत्यु ना हो, जो कभी मरे नहीं। ब्रिंक मतलब होता है एज, जैसे आपको यहाँ पर इमेज में दिख रहा है ना, एज पर ये पेड़ लगा हुआ है छोटा सा।
So poet further carry the description और ब्यूटीफुल थिंग्स के बारे में यहाँ पर बताया जाता है, जैसे ब्यूटीफुल मस्क रोज़ है ना, जो आपको यहाँ पर दिख रहा है और जिसकी एकदम नाइस फ्रेगरेंस होती है। फिर वो बताते हैं टेल्स ऑफ माइटी वॉरियर्स है ना, माइटी वॉरियर्स की कहानियाँ जिन्होंने अपनी लाइफ, अपनी जीवन को न्यौछावर कर दिया कंट्री के लिए, ह्यूमैनिटी के लिए। देन वो बताता है ब्यूटीफुल थिंग्स के बारे में जो कि हमें भगवान के द्वारा गिफ्ट की गई है, और जैसे नेक्टर हो गया, it is given by God to us. And ये ऐसी ब्यूटीफुल चीज़ है जो कि इमॉर्टल है ना, जो कि कभी ख़त्म नहीं होती और हमेशा हमें एक जीने की चाह हमारे अंदर बिल्ड करती है। और बहुत सारे सोरोज़ होते हैं हमारी लाइफ में, दुख होते हैं, लेकिन उन सभी से भी पार पाने की हमें शक्ति प्रोवाइड करती है ब्यूटीफुल चीज़ है। लिटरेरी डिवाइस क्या है यहाँ पर? एलिट्रेशन, तो H in the have heard है ना। देन उसके बाद मेटाफोर, बेसिक सा कंपैरिजन हो रहा है इमॉर्टल ड्रिंक में, because beautiful object of the nature ये एक फ्लावर की तरह है जो कि कभी ख़त्म नहीं होते and never ending portion of a drink हमें प्रोवाइड करते हैं ना। जैसे मधुमक्खियाँ क्या करती है, फ्लावर में से वो जो नेक्टर है उसको चूसती है, तो और ये चूसती जाती हो तो है ना, कभी ऐसा होगा नहीं कि एक फूल नहीं तो दूसरा फूल, तो इसलिए यहाँ पर एक बेसिक सा कंपेरिजन है, तो मेटाफर यहाँ पर लगा हुआ है। एक्सपेक्टेड प्रश्न देख लेते हैं हम, तो स्टेंजा है और यहाँ पर है in the above lines the speaker is suggesting that we, तो ऑप्शन डी देखोगे आप तो bask in the natural beauty of the earth and be tethered to its joyous strength, इसका राइट आंसर हो जाएगा। Then rich with the sprinkling of the fair musk rose blooms and such too is the grandeur of the dooms. Why is the grandeur of the dooms being compared to musk roses? तो ये आपको बताना है। तो देखो ग्रैंड्योर ऑफ द डूम्स का मतलब होता है कि मार्टियर्ड वॉरियर्स की कहानियाँ, और पोएट बोलता है that their stories are as beautiful and inspiring as the beauty of the musk roses. तो उनकी स्टोरी भी इतनी इंस्पायरिंग और ब्यूटीफुल है जैसा एक मस्क रोज इंस्पायरिंग और ब्यूटीफुल रहता है। देन नेक्स्ट है अपने पास what does the line therefore we are wreathing a flowery band to bind us suggest to you. तो इसका मतलब होता है कि हम ब्यूटीफुल थिंग्स से सराउंडेड रहते हैं, वो हमें एनसर्कल करके रखती है और एक प्रिटी सा बैंड हमारे आसपास वो बना के रखती है जिससे हमें एक रीज़न मिलता है, एक जीने की चाह मिलती है। देन अगला प्रश्न है अपने पास कि what makes human beings love life in spite of troubles and sufferings. क्यों एक मानव लाइफ को जीता है बहुत ज़्यादा ट्रबल्स और सफरिंग्स के बाद भी? तो द इटर्नल ब्यूटी है ना, इटर्नल मतलब never ending beauty of various things, वो हमें हैप्पीनेस देती है और रिलैक्सेशन प्रोवाइड करती है। It makes us love life in spite of the life troubles है ना, बहुत सारे ट्रबल्स है लेकिन फिर भी हम हमारे जीवन को जीते हैं। सैम्पल पेपर में क्या प्रश्न पूछा गया है, तो एक पैसेज दिया हुआ है, then in the following extract following theme is be best represented. तो किस चीज़ की थीम दे रखी है यहाँ पर, तो immortality of art and literature की थीम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। देन इसके बाद नेक्स्ट है अपने पास State whether the given statement is true or false. By referring to the dead as mighty, the poet emphasized their importance and power they exerted on the people. नहीं भाई साहब, है ना, उन्होंने जो लोगों पे पावर एग्जर्ट करी थी वो नहीं बताया जा रहा है, यहाँ पर बताया जा रहा है कि कैसे उन्होंने लोगों को मोटिवेट किया, तो ये फॉल्स है। अगला है अपने पास कंप्लीट करना है सेंटेंस को। The endless fountain of the immortal drink is apt analogy for the tales of the mighty dead because, because जो जैसे फाउंटेन कॉन्स्टेंटली पोर करता है फ्रॉथ वाटर को, tale of the dead pour forth endless inspiration and wisdom, है ना, ये अपन ने देख ही लिया कि वो इंस्पायर करते हैं, मोटिवेट करते हैं लोगों को, तो वही लिखना है आपको। Then the use of the word brink in the extract suggests that the immortality that is being poured onto us is on the verge of overflowing. This creates a powerful image of what? तो ये बताता है कि भाई साहब बहुत ज़्यादा मात्रा में चीज़ें हमारे पास, तो इट इज़ अबंडेंस, है ना, ओवरफ्लो करना मतलब बहुत ज़्यादा होना, तो अबंडेंस इसका आंसर रहेगा। पीवाईक्यू में देख लेते हैं, तो यहाँ पर है कि what will counting up to 12 and keeping still achieve, है ना, तो ये तो अपना प्रीवियस उसका ही है, तो ये हमने देख ही लिया है। देन उसके बाद uh, अगला है कि do we experience things of a beauty only for a short moment और they make a lasting impression. तो आसान सा क्वेश्चन है। So things of beauty is a joy forever and if we see it for a few moments then इसका फिर भी लास्टिंग इंप्रेशन हमारी माइंड पे पड़ता है, बिकॉज uh, बहुत ही ब्यूटीफुल सी ये चीज़ें हैं एंड ये हम इंस्पायर करती है to live despite of the ruthlessness of life. What image does the poet use to describe beautiful bounty of the earth? तो यहाँ पर the beautiful bounty of the earth is describe by endless fountain of immortal brink, and ये सिग्निफाइज करता है कि गॉड ने यार हमें बेस्टो किया है बहुत सारी ब्यूटीफुल क्रिएशंस के साथ, जिससे हम sad gloomy aspects of life से डील कर सकें। अगली पोएम है अपने पास Roadside Stand, बहुत ही कमाल की ये पोएम है जिसको रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखा है। ये एक अमेरिकन पोएट हैं और ह्यूमन ट्रेजेडी एंड फियर के बारे में बताते हैं और बताते हैं इस वाली पर्टिकुलर पोएम के अंदर की कैसे जो डिप्राइव लोग हैं उनकी लाइफ में कितनी ज़्यादा दिक्कतें का उनको सामना करना पड़ता है। तो थीम क्या है इस पोएम की? तो रॉबर्ट फ्रॉस्ट यहाँ पर क्रिटिसाइज करते हैं अनइक्वल सोसाइटी को कि कैसे यहाँ पर यार एक ह्यूज डिवीजन है रिच और पुअर के बीच में, हैव्स एंड हैव्स नॉट के बीच में, और एक अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है। पोएम में क्लियरली बताया जाता है कि क्या गरीब लोगों की प्लाइट रहती है, है ना, कैसे उनके एग्जिस्टेंस तक को खतरा हो जाता है। यहाँ पर फोकस किया जाता है एक अनफॉर्चुनेट फैक्ट पे दैट अनइक्वल प्रोग्रेस और डेवलपमेंट सिटीज़ एंड विलेजेस के अंदर जब होता है तो इससे लोगों के अंदर एक डिस्ट्रेस और अनहैप्पीनेस की भावना आ जाती है, और वो भी खासकर रूरल लोगों के बीच में ना, वो भी चाहते हैं कि यार शहर वाली सुविधा उनको मिले, लेकिन नहीं मिल पाती है, जबकि वो भी ह्यूमन्स है, ये भी ह्यूमन्स है।
देन अगर हम इस पोएम को एनालाइज करें तो यहाँ पर कौन से स्ट्रक्चर या पैटर्न है, है ना। तो बेसिकली छप्पन लाइनें, छः स्टेंजा है, ये इतना काम का नहीं है। कौन सी स्टाइल है ये काम का है। यहाँ पर राइमिंग स्कीम आपको ए बी ए बी देखने को मिलेगी, कैसे निकालना है मैंने आपको बता दिया है। टोन क्या है यहाँ पर, तो सिंपैथेटिक टोन है ना, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट है उसको सिंपैथी है रूरल या गरीब लोगों के प्रति। फर्स्ट स्टेंजा है अपने पास द लिटिल ओल्ड हाउस से लेकर विदरिंग फेंट तक, और इस पोएम के अंदर जो स्टार्टिंग होती है it starts with the description of the road side stand, है ना। उसको डिस्क्राइब किया जाता है कि एक स्मॉल टाइम फार्मर है जो कि एक शेड लगाता है in the part of his house and several thousands of the car वहाँ से पास होती है। तो एक हाईवे है, हाईवे के किनारे गांव है, गांव से थोड़ा सा मतलब गांव थोड़ा सा अंदर है और हाईवे के किनारे एक छोटी सी है ना शेड लगाया गया है। और he desire to sell wild berries, तो वहाँ पर वाइल्ड बेरीज बेची जाती है और उसके साथ साथ कुछ और अदर प्रोडक्ट्स भी हैं। एंड फार्मर uh, ये नहीं चाहता कि यार कोई आके उसको दान दक्षिणा दे, वो चाहता है कि भाई साहब वो खुद के मेहनत की रोटी कमाए। देन वो अपने प्रोडक्ट्स को सेल करना चाहता है for money. He believes that money can give him a better life, है ना। और ऑब्वियस सी बात है, अगर आपके पास पैसा रहेगा तो you will be having a better life style. और ये सारी चीज़ों ये जो फार्मर है उसने देखी थी मूवीज़ के अंदर। देन उसके बाद सेकेंड स्टेंजा द पॉलिश ट्रॉफिक से लेकर मेंटेन साइलेंस तक। हाउएवर यार उसकी जो आशाएं हैं, जो इच्छाएं हैं, वो कभी भी फुलफिल नहीं हो पाती है। जब लोग हाईवे से पास होते हैं कार में तो वो एक कर्सरी लुक भी नहीं देखते हैं कि अच्छा किसी ने यहाँ पर ठेला लगा रखा है, ये एक स्टॉल लगा रखी है। और अगर कोई वहाँ पर रुकता भी है तो थोड़े सा आगे एक साइन बोर्ड है, वहाँ पर पता नहीं लगता है कि एन लिखा है कि एस लिखा है, है ना। तो उसके लिए वो रुकते हैं, वो पूछते हैं कि भाई साहब सही है क्या है, किस साइड मुड़ना है क्या है, और वो वो भी निकल जाते हैं। They believe that such painted badly painted signs spoils the beauty of the country, है ना। और उनको जो कार वहाँ से निकलते हैं उनको लगता है कि यार ऐसे साइन बोर्ड्स लगे रहेंगे तो ये स्पॉइल करते हैं हमारे ब्यूटी को। Third stanza you have the money से लेकर कीपिंग फ्रॉम अस तक। सो फार्मर बोलता है रिच को टू कीप देयर मनी, भाई साहब आप अपने पैसे अपने पास रखो। If they are meant to be so cruel, अगर आपको इतना ही निर्दयपन और इतना ही मीन है ना रहना है तो you keep your money. He is not hurt that they do not notice the stand, है ना। तो जो उसका रोड साइड स्टैंड है उसको नोटिस नहीं कर रहे, उसको इससे ज़्यादा हर्ट नहीं हो रहा है, उसको ज़्यादा हर्ट इस चीज़ से हो रहा है कि यार किस तरह से उसको ट्रीटमेंट मिल रहा है और कैसे सब लोग उसको इग्नोर करके जा रहे हैं। He wishes for some city life, है ना। उसकी भी इच्छा है कि वो शहर में रहे, अच्छा घर रहे, उसके पास पैसा रहे, जैसा उसने मूवीज़ में देखा है, मीडिया पे देखा है। लेकिन यार जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं they are denying him of all the plush lives. लेकिन भाई चुनाव की जो पॉलिटिकल राजनीतिक लोग हैं वो आते हैं, वोट मांगते हैं और निकल जाते हैं, कोई डेवलपमेंट नहीं करते हैं।
चौदह stanza it is in the news से लेकर एंशिएंट वे तक। So it is known that some good doers, है ना, कोई अच्छे सोचने वाले लोग, है ना, वो आना चाहते हैं और इन लोगों की गरीबी मिटाना चाहते हैं। और वो कैसे गरीबी मिटाएंगे, वो इनकी प्रॉपर्टीज़ को बाय कर लेंगे और जो भी रोड साइड के ऊपर प्रॉपर्टीज़ है इनको बाय कर कुरा के, है ना, इनको बहुत अंदर गाँव में भेज दिया जाएगा और वहाँ पर इनसे प्रॉमिस किया गया है कि इनके लिए थिएटर्स, स्टोर्स ये सब बनाए जाएंगे। अब गुड डूअर्स का जो प्लान है ना, गुड डूअर्स मतलब जो अच्छी सोच रख रहे हैं, ये बेसिकली एक सटायर है ना, ये एक प्रकार का व्यंग है। Plan to shift the village to the village huddle together, है ना, बिल्कुल डीप में उनको भेज देंगे। And they wish to teach them the ways, ये लोग उनको सिखाएंगे कि कैसे चेंज किया जाता है फॉर गुड एंड कैसे हेल्दी हैबिट्स रखी जाती है। और ये हमें बिल्कुल ये भी सिखाएंगे कि कैसे दिन में सोया जाता है, है ना। तो ये व्यंग कसा जा रहा है। और फिर बाद में बोला भी जाता है these are the greedy good doers, है ना, ये अच्छे आदमी होने का ढोंग करने वाले लोग हैं, है ना, because, uh, जो सड़क के किनारे ज़मीन है इसको ये खरीद लेंगे और इनको दूर कहीं गांव में छोटी मोटी ज़मीन दे देंगे, जो वादे करें वो तो कभी फुलफिल करेंगे भी नहीं, और at the end of the day क्या होता है, जो छोटी मोटी कमाई होती है वो भी नहीं होगी। Fifth stanza sometimes I feel myself से लेकर डिडंट आई सी, तो यहाँ पर फ्रॉस्ट जो है वो बताते हैं अपनी पर्सनल फीलिंग को भी। And he is intolerable towards the farmers bettered hope, है ना, और फ्रॉस्ट को तो बिल्कुल ही टॉलरेट नहीं होता है कि यार फार्मर्स इस तरह की होप रख रहे हैं। The windows of the farmer's house just not ache to hear the sound of a car stopping to make some purchase, है ना। और uh, यार जो गरीब किसान हैं जो रोड साइड पे स्टैंड जिन्होंने लगा रखा है उनके तो कान तरस गए कि कोई हमारे आगे आके हॉर्न बजाए, भैया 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 ये दे दो, है ना। However they are always disappointed as the car stop तो करती है लेकिन वो इंक्वायरी करके निकल जाती है और इनसे कुछ भी सामान नहीं लेती है। सिक्स स्टेंजा है no in the country money से लेकर आउट ऑफ माई पेन तक, तो पोएट फील करता है quite discreet at the pitiable condition, pitiable मतलब दयनीय conditions of these poor village people. Now he even at a childish desire, उसका एक बचपन का सपना भी है कि यार वो कैसे न कैसे करके इन गरीब लोगों की जितनी भी गरीबी है उसको एक स्ट्रोक में मिटा दे, एक क्षण में मिटा दे। बट ही न्यू that ये बहुत ही ज़्यादा चाइल्डिश और एक व्यर्थ सा सपना था, है ना। So he desired that someone relieves him of the pain and by killing him. और इस चीज़ का दर्द उसको हमेशा से रहा है, होता रहा है, हो रहा है, तो वो चाहता है कि यार कोई मुझे ही निपटा दे तो एटलीस्ट मैं इस पेन से तो मुझे मुक्ति मिले। अब कौन से लिटरेरी डिवाइस यहाँ पर मेटाफर बेसिक कंपैरिजन हो रहा है ट्रस्टिंग सोरो में। देन उसके बाद एलिट्रेशन है greedy good doers G G, then beneficent beast B B. Personification मतलब मानवीयकरण, तो पर्सोनिफिकेशन कहाँ पे हो रहा है, तो पर्सोनिफिकेशन मतलब बेसिकली होता है जब एक नॉन लिविंग चीज़ को लिविंग की क्वालिटीज़ के साथ दर्शाया जाता है।
जैसे a roadside stand that too pathetically pied, है ना, तो पैथेटिक दयनीय कंडीशन किसकी होती है, बेसिकली इंसानों की, लेकिन यहाँ पर किसकी बताई गई है, Roadside Stand की। तो non living things living things वाली चीज़ों से कंपेयर किया जा रहा है, तो पर्सोनिफिकेशन है, मानवीयकरण इसको हिंदी में बोलते हुए लगेगा। ऑक्सीमोरॉन मतलब क्या होता है कि जब दो अपोजिट चीज़ों को एक लाइन में लिखा जाता है, जैसे ग्रीडी भी और गुड भी, है ना, <laughs> मतलब एक लालची आदमी और भला आदमी, तो एक लाइन में लिखा जा रहा है। बेनिफिशियंट बीस्ट, बीस्ट मतलब बहुत बुरा सा व्यक्ति, और बेनिफिशियंट मतलब जो फायदा करे, है ना, तो यहाँ पर ऑक्सीमोरॉन है। Then expected प्रश्न क्या है यहाँ पर कि which of these is the best describes the rural folk in the following lines. So rural folks जो हैं वो बेसिकली एस्पिरेशनल है ना, so option number D aspirational मतलब उनकी भी एस्पिरेशन है सिटी तरह की लाइफ जीने की। What does, uh, what is the poet doing in the lines below a roadside stand? Uh, so option number D जब आप देखेंगे, so he is revealing the philanthropy of rich people as their way of oppressing the rural folk, है ना, तो वो दूसरों का भला करने में भी क्या कर रहे हैं, बेसिकली उनका शोषण ही कर रहे हैं जो अमीर आदमी है, है ना, तो यही बताया गया है इसमें। Then the poet purpose in writing, purpose in writing a roadside stand is to what, is to lament the pitiable conditions of the rural folk, है ना, तो उसको बताना है, पोर्ट्रे करना है कि क्या दयनीय कंडीशंस है रूरल लोगों की। सैम्पल पेपर में क्या पूछा गया है कि why did not the police traffic traffic stop at the road side stand. So देखो पुलिस ट्रैफिक जो रहता है स्पीड में आता है और वो स्टॉप नहीं करता है because उनका एक ही फोकस रहता है अपने डेस्टिनेशन पे जल्दी से जल्दी पहुंचना है। एंड uh, कई बार जब वो इस तरह के रोड साइड स्टैंड्स को देखते हैं तो वो मन में एक बुरी भावना भी बनाते हैं कि यार क्यों इतनी ब्यूटीफुल कंट्री साइड को ये, है ना, उसको उसकी ब्यूटी को रिड्यूस कर रहे हैं। Then P Y Q में क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर पूछा गया है कि what news in the poem is making its round in the village. तो विलेज में खबर आ रही है कि भाई साहब इन लोगों को अब रीसेटल किया जाएगा कहीं और, और वहाँ पर थिएटर स्टोर्स वगैरह सब लगाए जाएंगे। अब क्या होगा, they would be close to the cities and would not have to worry about themselves. But ये सब क्या था, एक एक्टिविटी थी ग्रीडी गुड डूअर्स की, जो कि आगे की ज़मीन को हड़पना चाहते थे। Then why do the people at the road side stand ask for city money, तो they ask for city money ताकि वो एक अच्छी लाइफ जी सकें और unlike the people of the city because they are deprived, है ना, and the much needed city money can give them a good livelihood. ठीक है, यही आंसर रहेगा इसका। नेक्स्ट पोएम है अपने पास Aunt Jennifer's Tigers, बहुत ही कमाल की वाली पोएम है। इसको भी एक अमेरिकन पोएट एड्रिनी रिच ने लिखा है और इसके अंदर वो वुमेन्स के एक्सपीरियंस को दिखाती है कि ये शादी के बाद क्या एक्सपीरियंस रहते हैं महिलाओं की ज़िंदगी में। एंड uh, अभी फ़िलहाल वो खुद भी है ना, she was living under the dominance of a man, तो बताती कि कैसे डोमिनेंस ऑफ मैन के अंदर रहने में भी बहुत ज़्यादा दिक्कत रहती है।
पहला स्टेंजा है आंट जेनिफर से लेकर चाइवेलरिक सर्टेनिटी तक। So poet is talking about a lady, है ना, और उस लेडी का नाम है आंट जेनिफर, जो कि एम्ब्रॉयडरी कर रही है एक पीस ऑफ क्लॉथ पर। एम्ब्रॉयडरी देखो इस तरह की रहती है, वाइट कपड़ा और उसके ऊपर इस तरह से एम्ब्रॉयडरी, है ना, जनरली जो वुलन स्वेटर्स होते हैं उन पर रहती है एम्ब्रॉयडरी। नाउ पैटर्न शो करता है टाइगर्स को जो कि मूव कर रहे हैं, जंप कर रहे हैं पूरे फैब्रिक के ऊपर। एंड, uh, जो टाइगर्स है उनका कलर एकदम ब्राइट येलो है, just like the colour of a topaz, है ना। टोपाज एक स्टोन रहता है जिसको उंगली पर पहना जाता है। Now the dense green forest background, ये उनका होम है, वो एकदम प्राउड है, फियरलेस है, किसी से डरते नहीं है। They are the citizens of the forest और in contrast with the Aunt Jennifer. तो टाइगर बहुत ज़्यादा बोल्ड हैं, जबकि आंट जेनिफर एकदम सबमिसिव है, अपने पति के हुक्म के नीचे वो दबती है, है ना। देन टाइगर्स एकदम फियरलेस हैं एंड जो लेडी है जो एम्ब्रॉयडर कर रही है वो बिल्कुल भी फियरलेस नहीं है। टाइगर्स का लुक एकदम एलिगेंट है, शाइनिंग है और फुल ऑफ जेंटलमैन्स ग्रेस है। यहाँ पर rhyming scheme A A B B use हो रही है और एनाफोरा, है ना, जब दो कॉन्जिक्यूटिव लाइंस के अंदर सेम वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाए तो उसको एनाफोरा बोलते हैं। जैसे दे दे, है ना, they do not and they patient, तो दे और दे का इस्तेमाल किया जा रहा है। देन मेटाफर, जहाँ पर बेसिक कंपैरिजन हो तो टाइगर्स को टोपाज से कंपैरिजन किया है, ब्राइट टोपाज, तो यहाँ पर मेटाफर लग जाएगा। सेकेंड स्टेंजा है आंट जेनिफर से लेकर जेनिफर्स हैंड तक। सो जो लेडी के फिंगर हैं वो ट्रेम्बल कर रहे हैं with the fear of her husband and she is pursuing her hobby, ठीक है, वो अपनी हॉबी को परज्यू करती है फ्री टाइम में, लेकिन फिर भी उसको डर रहता है कि कहीं पति काम से आ गए तो मुझे पीटेंगे। देन उसके फिंगर्स हैं, अब वो बहुत ज़्यादा थक चुकी है बिकॉज पूरी ज़िंदगी उसने काम किया है और uh, अब तो वो जो आइवरी नीडल है वो भी उसको बहुत ज़्यादा हैवी लग रही है to pull out of the cloth. Now uncle का वेडिंग बैंड, मतलब जो उसने रिंग पहन रखी थी, शादी की अंगूठी, वो जो कि उसके पति ने उसको दी थी वो अभी भी उसने पहन रखी है और लेडी पूरी तरह से अपने पति के ऊपर डिपेंडेंट है, बर्डनड है by the weight of the ring. And weight का मतलब यहाँ पर है ना उस अंगूठी का वजन नहीं है, वो पूरी शादी का वजन है, है ना, कि यार गलत शादी कर ली, गलत आदमी से कर ली और वो वजन उसको अब सहना पड़ रहा है। Now she has been burden by the obligations जो मैरिड लाइफ ने उसके ऊपर डाले हैं एंड uh, बिल्कुल now she is become the men's property. Then she is living a demanding life and इसके कारण इस बूढ़ी सी एज में भी उसको बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। नाउ लिटरेरी डिवाइस क्या है, A B B rhyming scheme है ही, एलिट्रेशन लग रहा है फिंगर फ्लटरिंग के अंदर। तीसरा स्टेंजा है व्हेन आंट इज डेड से लेकर प्राउड एंड अनअफ्रेड तक। तो यहाँ पर क्या है, वो भी चाहती है कि यार एकदम फ्री फियरलेस लाइफ जिए जैसे कि उसने टाइगर्स बनाए हैं। देन जो उसने टाइगर्स बनाए हैं वो शो करते हैं कि यार she also wants to be strong, fearless and, लेकिन ऐसा नहीं होता है। She was overpowered by the husband, उसका हस्बैंड उसके ओवर पावर कर देता है, ओपी कर देता है। <laughs> Probably her ordeal will never end, है ना, और जो उसकी ये जो ओरडील मतलब जो उसके ऊपर अत्याचार हो रहे हो कभी ख़त्म नहीं होंगे, बस ये तभी ख़त्म होंगे जब उसकी मृत्यु हो जाएगी।
Her frightened shaking fingers, जैसे उसकी मृत्यु होगी it will be put to rest, but still even after the death वो रिंग तो उसके हाथ में ही रहेगी और हस्बैंड का रूल तब भी रहेगा। आफ्टर द डेथ उसकी desire for freedom and fearlessness जो थी वो हमेशा लाइव रहेगी इन टाइगर्स के माध्यम से जो कि उसने एम्ब्रॉयडर किए हैं। लिटरेरी डिवाइस यहाँ पर क्या है, तो राइमिंग स्कीम ए बी बी है और एलिट्रेशन है इसके अंदर, प्रेंसिंग प्राउड में है ना, पी और पी रिपीट हो रहा है। एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस देख लेते हैं, which of the following best explain करते हैं symbolism that has been used in the poem. So Aunt Jennifer hands representing herself, ठीक है, तो आंट जेनिफर के जो फ्लटरिंग हैंड्स थे, फिंगर्स थे, वो बेसिकली उसकी कंडीशन को रिप्रेजेंट कर रहे थे यहाँ पर, तो यहाँ पर सिम्बॉलिज्म का इस्तेमाल किया गया है। What opportunity does creating the panel और the screen give Aunt Jennifer in the poem? So a method to voice her inner desire, है ना, तो टाइगर बना के उसके अंदर की जो फीलिंग्स थी, डिजायर्स थी, उसको एक्सप्रेस कर रही थी। Massive weight of the uncle wedding band in the line poem, why has the poet used the uncles instead of simply Aunt Jennifer और her? So it serves to underscore the husband's power over her, है ना, जैसे छोटे बच्चों के ऊपर अंकल अपना रौब जमाते हैं ना, तो इसी प्रकार से यहाँ पर आंट जेनिफर के ऊपर भी जो अंकल थे, सिंस हमने अंकल को मतलब जेनिफर को आंट बोला है, है ना, तो इसलिए यहाँ पर अंकल बोला गया है। और दूसरा है कि वो पावरफुल थे, तो इसलिए यहाँ पर it serves to underscore her husband's power over her. Sample paper में क्या प्रश्न देख लेते हैं। It is clear that speaker in Aunt Jennifer has attitude of sympathy, है ना, तो जो यहाँ पर कविता लिख रही हैं एड्रिन रिच, उनको आंट जेनिफर के प्रति सिंपैथी है। Then PYQ में क्या पूछा गया है, what is suggested by the image massive weight of uncle wedding band. तो ये सिंबॉलिक इमेज है और इसका मतलब होता है जो ऑब्लिगेशंस आई है आंट जेनिफर के ऊपर बिकॉज ऑफ हर मैरिज, उस चीज़ को बताया जा रहा है और इसी से उसके ऊपर बर्डन और स्ट्रेस भी है। अगला प्रश्न है, how do denizens and chivalric add to our understanding of the tiger's attitude. देखो डेनिजन्स मतलब होता है सिटीजन्स, और वो सिटीजन्स कहाँ के, फॉरेस्ट के, बहुत ज़्यादा प्राउड हैं of their home. And chivalric का मतलब होता है कि ऐसा व्यक्ति जो कि मेजेस्टिक है and worthy of its position है, है ना, जैसे नाइट्स रहते थे पहले के ज़माने में जो बहुत पावरफुल रहते थे, इसी प्रकार से जो टाइगर्स हैं वो भी बहुत पावरफुल हैं। तो ये था अपने पास ये चैप्टर। Thank you.
तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपके कोई भी डाउट्स हो, सवाल या सुझाव हो तो आप उसको आप जरूर से कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा। दोस्तों हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इससे हमें और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए वीडियोस बनाने के लिए। सब्सक्राइब बटन के पास बने एक बेल आइकन को आप जरूर से दबा दीजिएगा ताकि हमारे चैनल की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपसे मिस ना हो। तो दोस्तों धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।